अस्सलाम वालेकुम students, this is Abeera Altaf, hope you all are doing well. हमेशा की तरह मैं आप लोगों के लिए एक ज़बरदस्त टॉपिक लेकर आई हूँ जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और आप लोगों के लिए बहुत बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। ठीक है, तो हम जो हैं have, has, had पर बात करते हैं। हैज़ पर नहीं करेंगे, हैड पर करते हैं और have पर करते हैं। ठीक है, तो अभी मैं हैज़ का जिक्र नहीं करूँगी, सिर्फ have और had का जिक्र करूँगी। ठीक है, तो बात करते हैं have और had, ये दोनों हेल्पिंग वर्ब हैं, आप लोगों को पता है। Have प्रेजेंट परफेक्ट का है और had जो है पास्ट परफेक्ट का है। इसके अलावा भी इसके बहुत सारे यूजेस हैं जो मैं आज डिस्कस करने जा रही हूँ आप लोगों के लिए, जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। बात करते हैं have पर, इसका यूज़ क्या है, कहाँ होना है, कब होना है, आप लोगों ने बहुत ज़्यादा सुना होगा। आज मैं आप लोगों से डिस्कस करती हूँ ईट और ईटिंग। हम जब खाने की बात करते हैं तो हम वहाँ have use करते हैं, had भी यूज़ करते हैं। कहाँ कहाँ ये मैं भी आपको बताती हूँ। जब हम खाने की बात करते हैं जी, जब हम खाने की बात करते हैं हम have और had वहाँ यूज़ करते हैं, हैज़ नहीं, have और had यूज़ करते हैं। ठीक है, ठीक है, तो बात करते हैं सबसे पहले ईट और ईटिंग। जब हम have की बात करें तो have जो है हम सिर्फ प्रेजेंट में यूज़ करेंगे। अगर हम ईट यूज़ कर रहे हैं किसी भी सेंटेंस में, मैं ये खा रही हूँ, मैं ये पी रही, मैं ये खा रही हूँ, मैं ये पी रही हूँ, या वो खा रही है, वो ये वो खा रहा है, इस तरह के सेंटेंसेस जहाँ पे हम ईट यूज़ करेंगे वहाँ पर हम have use करेंगे। ईट और ईटिंग प्रेजेंट में, जहाँ पर हम ईट और ईटिंग हमेशा प्रेजेंट में यूज़ करते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट और प्रेजेंट कंटिन्यूअस, ठीक है, तो वहां पर हम have use करेंगे। पर अगर हम एट और इटन की बात करें, पास्ट में चले जाएं, एट और इटन की या परफेक्ट में चले जाएं, तो हम वहां had यूज करेंगे। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, मैं आप लोगों को भी सिखा रही हूँ, बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा। कॉपी पेंसिल साथ रखिएगा और सब कुछ नोट करती रहिएगा, करते रहिएगा। ठीक है, बात करते हैं have पर। मैं बर्गर खा रही हूँ, नॉर्मल क्या होगा, I am eating burger, ये होगा। अगर मैं यहाँ have use करूँ, I am having burger, I am having burger, यहाँ पे ईट यूज होता है, ईटिंग यूज होता है, पर मैं यहाँ पर have use करूंगी, I am having burger. ठीक है, अगर मैं यहाँ पे याद कर, लिखूं she doesn't like to have this, normally क्या होगा, she doesn't like to eat this, उसे ये पसंद नहीं है खाना, she doesn't like to eat this, he doesn't like to eat this. अगर मैं यहाँ have use करूंगी, she doesn't like to have this, उसे ये खाना पसंद नहीं है। यहाँ पे मैंने ईट यूज किया, पहले मैंने ईटिंग यूज किया था, अब मैंने यहाँ पे ईट यूज किया, she doesn't like to have this, उसे ये खाना पसंद नहीं है। मैं बर्गर खा रही हूँ, I am having burger. ठीक है, इसी तरह मैं हैट पर बात करती हूँ। हैट जैसे कि मैं बता रही हूँ, मैंने बर्गर खाया था, I ate burger, मैंने बर्गर पास्ट पास्ट इंडेफिनिट, मैंने बर्गर खाया था, I ate burger. अगर मैं यहाँ हैड लगा दूं तो I had burger, eight और इटन, सही है।
Had के लिए एट और इटन यूज होता है और I am using ate over here. I had burger, मैंने बर्गर खाया था। आई एट बर्गर, मैं यहाँ लगा दूं I had burger, यहाँ पे मैंने had यूज कर लिया। समझ में आ गया किस तरह यूज करना है, I had burger. अब मैं बात करती हूँ इटन की, third form of eat, eat ate eaten, इसी तरह third form I have eaten my sandwich, मैं अपना सैंडविच खा चुकी हूँ। यहाँ पे इटन यूज हो रहा है, मैं यहाँ पे had लगाऊंगी। I have had my sandwich, I have had my sandwich. आपने बहुत जगह देखा होगा, शायद आप कहीं जगह बहुत सारी जगहों पे आप कंफ्यूज भी होंगे। आज ये सारी कंफ्यूजन आपकी खत्म हो जाएगी कि have had दोनों एक साथ कहाँ यूज होते हैं, दोनों हेल्पिंग वर्ब में कैसे यूज हो सकता है। हम have के साथ थर्ड फॉर्म लगाते हैं इटन, मैं खाने की बात कर रही हूँ, इटन लगा रही हूँ, इटन की जगह हम had भी यूज कर सकते हैं। I have had my burger या my sandwich, I have had my sandwich. समझ में आ गया है ईट का। ईट और ईटिंग की बात करेंगे तो have use करेंगे। आप इसको हेल्पिंग वर्ब से नहीं लो, उसको मत सोचो, आप ये सोचो कि ये किसका सेकंड वर्ड है, सिनोनिम है। ईट ईटिंग का सिनोनिम क्या है, have. सिनोनिम मतलब सेम वर्ड। और एट और रिटर्न का है क्या सिनोनिम है, had, सेम वर्ड है ये इसका। आप उसको हेल्पिंग वर्ड अपने जहन से निकाल दो यूज करते हुए। I am having my burger, I am having anything, I am having biryani, ठीक है। और I had burger, मैंने बर्गर खाया था। I have eaten my sandwich, I have had my sandwich. Eaten की जगह मैंने had लगाई, सिनोनिम है इसका, इसका सेम वर्ड है, इटन लगा दिया, had लगा दिया, दोनों सेम है एक दूसरे के, मतलब सेम वर्ड है। अब दूसरी बात करती हूँ मैं टेक की। टेक, यस, अगर हम टेक की बात कर रहे हैं, टेक लेना, टेक टेकिंग, तो हम वहां have use करेंगे। इसी तरह ईट ईटिंग, टेक टेकिंग की बात करेंगे लेना। You can have this pen, you can take this pen, तुम ये पेन ले सकते हो, हम वहां have भी यूज कर सकते हैं, you can take this pen. Take की जगह हम have भी यूज कर सकते हैं। जैसे मैं चाय पी रही हूँ, चाय के साथ ड्रिंक नहीं लगता, have लगता है, आप लोग वो टेक लगता है, आप लोगों को पता है, पर यहाँ पे मैं have use करूंगी। I am having tea, क्योंकि टेकिंग की जगह हम have भी यूज कर सकते हैं। टी के साथ कभी भी ड्रिंक नहीं लगता, ये आप लोगों को पता होना चाहिए, नहीं पता तो मैं बता रही हूँ। टी के साथ कभी भी ड्रिंक नहीं लगता, टेक लगता है। टेक की जगह हम have भी यूज कर सकते हैं। जैसे मैं चाय पीती हूँ, I take tea. मैं चाय पी रही हूँ, I am having tea, I am taking tea, having भी लगा सकते हैं। मैं चाय पीती हूँ, I have, I take tea, I have tea. ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ टुक और टेकन की, मतलब सेकंड और थर्ड फॉर्म की बात करूँ टेक के, टुक और टेकन, तो वहां पे हम had यूज करेंगे, had यूज करेंगे। I had this pen from here, मैंने यहाँ से पेन ले लिया है, लिया है या लिया था, तो I had this pen from here, मैंने यहाँ से पेन लिया था, तो had लगा दिया मैंने वहां पे, क्योंकि यहाँ पे आएगा took, I took pen from here, I took this pen from here, मैंने यहाँ से ये पेन लिया था, तो मैं यहाँ पे लगाऊं I had this pen from here. ठीक है। अगर मैं बात करूं टेकन की, टेकन की मैंने शायद यहाँ पे बात नहीं की है, मैं ऐसे ही बात कर दूंगी आपसे। यहाँ पे मैं बात करूँ I had tea in the morning, I took tea in the morning, ठीक है, I took tea in the morning, मैंने सुबह चाय पी थी, I had tea in the morning, ठीक है। इसके बाद मैं बात करती हूँ एक और सेंटेंस की, ठीक है, I had taken my bag, मैं अपना बैग ले चुकी थी या ले लिया था, मैंने अपना बैग ले लिया था, I had had my bag, I had had my bag. आप लोग इसमें बहुत देखा होगा, आप लोगों ने कंफ्यूज हो जाता है बंदा, समझ नहीं आता कि यहाँ दो हेल्पिंग वर्ब एक साथ कैसे यूज हो रहे हैं। तो आज मैं आप लोगों को बता रही हूँ, I had had, I had taken, यहाँ पर क्या यूज होगा, टेकन। तो मैंने यहाँ पे सिनोनिम है टेकन का हैड, मैंने बोल दिया I had had my bag, I had had my bag, ठीक है, I had taken my bag. इसी तरह के ये सारे कॉन्सेप्ट हैं। Let me repeat everything, ठीक है। बात करते हैं ईट और ईटिंग की, खाने की बात करते हैं, हैव की बात करते हैं। I eat biryani, I have biryani, I I am having biryani, I am eating biryani, I am eating biryani, I am having biryani, ठीक है। इसके बाद मैंने बिरयानी खाई थी, आई एट बिरयानी या I ate burger, I had burger. मैंने बर्गर खा लिया, I have eaten my burger, I have had my burger, ठीक है। इसी तरह टेक की बात करते हैं, you can take this pen, you can have this pen, you can have this slipper, ठीक है। uh, मैं ये मैं चाय पी रही हूँ या मैं I I am having this, I am taking this, I मैं I am taking tea, I am having tea, ठीक है। इसी तरह टुक और टेकिंग की बात करो, I had this pen from here, I took this pen from here, I took this pen from here, I had this pen from here. I had tea in the morning, I took tea in the morning, I had tea in the morning, I took tea in the morning, ठीक है। I had taken my bag, I had had my bag, I had had my bag, I had taken my bag, ठीक है। आप लोगों को इसमें थोड़ी सी थोड़ा सा थोड़ी सी प्रॉब्लम है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पाता है बहुत सारी जगहों पे। इंशाल्लाह मेरी वीडियो देखने के बाद आप लोगों को बहुत अच्छी तरह समझ में आया होगा, ठीक है। ये किस किस तरह यूज करना है, यहाँ मैंने हैज का जिक्र नहीं किया, सिर्फ हैव और हैड का जिक्र किया है। मेरी वीडियो को दोबारा सुनिएगा, सेंटेंसेस बनाइएगा, उसको यूज कीजिएगा अपनी नॉर्मल लाइफ में, कॉन्सेप्ट्स को नोट डाउन कीजिएगा, आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। इसी तरह की एक नई वीडियो, एक बहुत ज़बरदस्त वीडियो मैं बहुत जल्दी आप लोगों के लिए लेकर आ रही हूँ, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए और लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा मेरी वीडियो को। Thank you so much.